तो इस वक्त मारे साथ मौजो देविक्सल कॉंगाडी जी हम उनसे जानेंगे कि क्या इडी ने आपको सम्मन बिज़ा तो क्या आप जाने के लिए अब तक तयार है यह सब जो जांच का प्रकरन है तत्यों को सामने लाने के लिए ही होती है तो जांच में पता चलेगा कि केस जूठा है या सही है लेकिन आप लोग जानकार लोग है अनुभवी लोग है आप लोग को अंदाजा लगा सकते हैं कलकत्ता हाई कोट का ओडर को आप देखिएगा जिसमें जमानत मिली थी और हमार है रांची हाई कोट का ओडर जिसमें आरोपत्तर दाखिल ना करने का ओडर है और इधर तीन-चार दिन पहले भी कुछ हुआ था उन सभी चीज़ों को आप देखेंगा तो आप सब हमको पता चलेगा किया मामला किस तरह का है क्या खुद को अब आपने सर तयार कर चुका ह है इडि किसमक फिर से जाने का सवालों हर सवालों के जवाब देने का खुद से तयार कर लिए अपने आपको सावित करने के लिए कोई भी कहें भी बुलाएगा वहां हम जाने के लिए तयार हैं निलंबित किया गया है कॉंग्रेस में हैं और कॉंग्रेस विचारधारा को आम जंता तक अभी भी पहुचा रहे हैं और कॉंग्रेस का वेनर में जंता की लड़ाईों को लड़ रहे हैं अभी भी जब पार्टी से जुड़े हुए कोई भी जिम्मार व्यक्ति पर कुछ आरोप लगता है तो इस तरह की होती है और अब इसे हम साबित करेंगे और सब ठीक हो जाए आप में जो है चंदा वाली बात आती है सर बीच में इसमें पार्टी हम लोग का चंदा से चलता है आप लोग सब को जानते हैं सभी पार्टी यह चंदा लेती हैं और चंदे से ही राजनीती होता है और यह वेवस्था है ऐसा सभी रास्ती पार्टी यह लेती हैं है ना चुकि पार्टी के पास तो कोई कार खाना तो है नहीं कोई पार्टी का बिजनेस अपना तो है नहीं तो क्या लगता है सरी इर्फान अंसारी जो है फिर उसी तरह से जो है निर्दोश साबित हो करके वापस लोट पाएंगे या फिर किसी चीज़ में उलच करो रहा है अभी जब तक जांस प्रक्रिया पूरा नहीं हो जाता है तब तक हम कुछ नहीं कहेंगे तो जैसा कि आप बुलाया गया है अब उनकी सवाल के जवाब देने के लिए वह भी तयार थे इसलिए और यदी के समक्ष जो है जा चुका है हलाकि उन्होंने कुछ दिन का समय लिया था यहां पर समय पूर्ण होते ही वो इडी committed के पास चले गया है उनकी सवालों पर गिरने के लिए तो हम आगे आपको जरूर दिखाएंगे कि यहां पर आगे होता क्या है वसी इस वक्त मैं मौझूद हूँ हीनु के समक्ष और यहां पर कॉंग्रेस की सारे लोग मौझूद थे और कहीं न कहीं एक तरफ से विरोध परदर्शन मिथा एड़ी को ले करके जियन भारत से निया खान की रिपोर्ट अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले